स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Individual Study में। आज हम लूसेंट के अंतर्गत प्रागैतिहासिक काल को पढ़ेंगे। प्रागैतिहासिक काल से भी कई बार प्रश्न बने हैं तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है। तो चलिए इसको हम देखते हैं। हमारा जो पढ़ने का तरीका होगा उसको हम लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे और यहाँ से जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट निकलेंगे तो उससे हम याद करेंगे। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि इतिहास का विभाजन तीन भागों में किया गया है। पहला है प्रागैतिहासिक काल, दूसरा आद्य ऐतिहासिक काल और तीसरा ऐतिहासिक काल, यानी कि प्री हिस्ट्री, प्रोटो हिस्ट्री और हिस्ट्री। तो इन तीनों के अंतर्गत जहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं, पूरा पाषाण काल से, मध्य पाषाण काल से, नव पाषाण काल से, तो इन सभी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे। और जो हमारा नेक्स्ट चैप्टर होगा वो सिंधु घाटी सभ्यता है, तो वो आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आता है। वो कैसे आता है, क्यों आता है, ये भी जानेंगे, साथ ही अन्य फैक्ट को जानेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा लाइन बाय लाइन पढ़ने से पहले हम थोड़ा इसको अलग से समझ लेते हैं। यहाँ पे बताया जा रहा है कि प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल कहते किसको हैं? तो सबसे पहले आपको ये समझना है कि जो हमारे शोधकर्ता थे उनको जो भी वहाँ से पत्थर प्राप्त हुए हैं पुरातात्विक साक्ष्य के रूप में, यानी कि पत्थरों के औजार मिले हैं एवं अन्य कई धातुओं के औजार मिले हैं, तो उपकरणों की भिन्नता के आधार पे ही उनको द्वारा इस प्रकार का विभाजन किया गया है, प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल। यानी कि जो प्रागैतिहासिक काल के समय के जो उपकरण थे, जो औजार थे, जो उस समय के मनुष्यों द्वारा उपयोग किए जाते थे, वो आद्य ऐतिहासिक काल के औजारों की तुलना में थोड़ा अलग थे, इसीलिए इसे अलग-अलग खंडों में बांटा गया है। तो प्रागैतिहासिक काल कहते किसे हैं, तो पहला प्रश्न ये बनता है। तो प्रागैतिहासिक काल के बारे में सबसे पहले ये जानना है कि यह इतिहास का उस कालखंड को कहा जाता है जब मानव तो अस्तित्व में थे, जब मानव उस समय थे, लेकिन उनको पढ़ना लिखना नहीं आता था, उन्होंने कुछ लि-, लिखा नहीं है, उसका कुछ साक्ष्य नहीं मिला है लिखे होने का, अर्थात सिर्फ वहाँ से पाषाणिक साक्ष्य यानी कि जो पत्थर है उसके साक्ष्य ही मिले हैं। तो यहाँ उसको जितने भी साक्ष्य उस प्रकार के मिले हैं तो उसको क्या कहा जाता है, प्रागैतिहासिक काल। तो स्पष्टता आप समझ सकते हैं कि जो प्रागैतिहासिक काल था उसके अंतर्गत जो मनुष्य थे उसका मुख्य रूप से जीवन यापन के लिए क्या था, तो वो शिकार करते थे और कंदमूल पर रहते थे, यानी मांस और कंदमूल उनका मुख्य भोजन था और वे उस पे ही आश्रित थे। वे उस समय आग से अपरिचित थे, तो इसलिए वे कच्चा मांस ही खाते थे। तो वे सभी प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत थे। आद्य ऐतिहासिक काल में क्या था, तो आद्य ऐतिहासिक काल को आप ऐसा समझ सकते हैं कि इसके जो पुरातात्विक साक्ष्य तो हमें यहाँ से मिले हैं, साथ में यहाँ से लिखित साक्ष्य भी मिले हैं। तो जो पुरातात्विक साक्ष्य के अंतर्गत पाषाण के अलावा जो लिखित साक्ष्य मिले हैं उसको अभी तक पढ़ा नहीं गया है, इसीलिए इसे आध ऐतिहासिक, आप समझ सकते हैं आध ऐतिहासिक यानी आधा इतिहास कह सकते हैं इसको सिंपली आप, कि आध ऐतिहासिक यानी आधा इतिहास, इतिहास तो है लेकिन हम उसको पढ़ नहीं पाए। जैसे कि सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में आप जानते होंगे, जो कि हमारा नेक्स्ट चैप्टर भी है सिंधु घाटी सभ्यता, जो ये तीसरा हम पढ़ेंगे सिंधु घाटी सभ्यता ही होगा अगला। तो यहाँ पे जो बताया जा रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता का अवशेष तो हमें प्राप्त हुआ है, लेकिन उसमें जो लिखे हुए अवशेष प्राप्त हुए हैं उसको अभी तक पढ़ा नहीं गया है। यानी कि वहाँ के लोगों ने क्या बताया है, उस जो वहाँ जो एक प्रकार का विशेष लिपि है उसमें लिखा गया है, तो उसके वो अभी तक पढ़ा नहीं गया है, इसलिए उसे आध ऐतिहासिक काल में रखा गया है। तो आध ऐतिहासिक काल के अंतर्गत हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता को भी पढ़ेंगे एवं वैदिक सभ्यता। हालांकि वैदिक सभ्यता को आध ऐतिहासिक में भी रखा जाता है और ऐतिहासिक में भी, तो वैदिक सभ्यता के भी बारे में पढ़ेंगे और फिर इतिहास, इन सभी का तो हमारे पास जो लिखित साक्ष्य मिले हैं वो उसको हम अच्छे से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, तो वे सभी ऐतिहासिक काल के अंतर्गत है। थोड़ा सा यहाँ पे जो कालखंड है उसको देख लीजिए। लगभग बताया जा रहा है कि 20 लाख साल पूर्व से लेकर 12,000 साल पूर्व तक का जो काल रहा है वह पूरा पाषाण काल का रहा है। किसका? तो पूरा पाषाण काल का। साथ ही मध्य पाषाण काल का जो समय काल रहा वह 12,000 पूर्व से लेकर 10,000 साल पूर्व तक रहा है। किसका? मध्य काल तक, मध्य पाषाण काल का। और उसके बाद जो नेक्स्ट है नवपाषाण काल। नवपाषाण काल से भी कई बार प्रश्न पूछे गए हैं, तो मुख्यतः हमें इन तीनों को भी अभी, अभी पढ़ना है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल। तो 10,000 साल के पूर्व यानी बाद का जो समय है उसे नवपाषाण काल के अंतर्गत रखा जाता है। तो चलिए हम इसे अब लाइन बाय लाइन इसके सारे जो दिया गया है लूसेंट में उसको पढ़ते हैं। यहाँ पे बताया जा रहा है कि जिस काल में मनुष्यों ने घटनाओं का कोई लिखित विवरण उद्धृत नहीं किया है उसे प्रागैतिहासिक काल कहते हैं। तो अभी ही बताया गया किसी प्रकार का लिखित विवरण जिस समय के मनुष्यों द्वारा नहीं है तो उसको क्या कहा जाता है? प्रागैतिहासिक काल कहा जाता है। आद्य ऐतिहासिक अर्थात आधा ऐतिहासिक यानी उस समय के लोग क्या थे तो वो लिखना जानते थे, लेखन कला प्रचलन में थी, लेकिन हम उसको अभी तक पढ़ नहीं सके हैं, तो वो क्या है? आद्य ऐतिहासिक है। फिर नेक्स्ट है इसके बाद मानव विकास के उस काल को इतिहास कहा जाता है जिसका विवरण लिखित रूप में उपलब्ध है और हम इसको अच्छा से पढ़ भी सकते हैं, समझ भी सकते हैं, तो वो इतिहास के अंतर्गत आता है। आगे यहाँ पे बताया जा रहा है कि ज्ञानी मानव का प्रवेश इस धरती पर आज से लगभग 30 या चालीस हजार वर्ष पूर्व माना जाता है। अब देखिए ज्ञानी मानव यानी कि होमोसेपियंस, जो हमारा ह्यूमन बीइंग है उसका जो साइंटिफिक नाम है वो भी आपको ध्यान में रखना, होनो होमो सैपियंस।
तो बताया जा रहा है कि जो होमो सेपियंस है, ज्ञानी मानव हैं, उनका इस धरती पे आज से लगभग तीस या चालीस हज़ार वर्ष पूर्व आगमन हुआ। तो हम समझ सकते हैं कि यहाँ पे अगर मानव की उत्पत्ति की बात की जाए तो कई पुस्तकों में आपको मिलेगा कि जो मानव की उत्पत्ति इस धरती पे हुआ है लगभग बीस लाख वर्ष पहले बताया जाता है कि इस धरती पे मानव की उत्पत्ति हुई है। लेकिन बाद में बताया जा रहा है कि जो ज्ञानी मानव है इस धरती पे बहुत बाद में, यानी कि चालीस हज़ार के लगभग, चालीस हज़ार वर्ष पूर्व के लगभग उनका आगमन हुआ। तो आप समझिए कि ज्ञानी मानव थे क्या। जैसे कि आप समझ सकते हैं यहाँ पे कि पहले के जो मानव हुए होंगे, जैसा कि हमने पढ़ा कि अभी 20 लाख वर्ष पूर्व पहले मानव की इस धरती पर उत्पत्ति अफ्रीका रीजन से बताया जाता है कि जो अफ्रीका महादेश है वहीं पे हुआ था। तो इस प्रकार के मानव, फिर धीरे धीरे मानव अपनी कुशलता के बल पे धीरे धीरे समय के आधार पे उन्होंने अपने आप को एक अलग दिशा दिया। वे अपने दिमाग का उपयोग करने लगे और जो औजार के माध्यम से औजार को और नुकीला बनाया, उसके माध्यम से उन्होंने शिकार करना स्टार्ट कर दिया। अपने कम्युनिकेशन के लिए थोड़ा बातचीत स्टार्ट करना स्टार्ट कर दिया और उसको समझना भी स्टार्ट कर दिया। तो वे एक दूसरे से शिकार करने के लिए एवं अन्य बात करने के लिए उनकी एक अलग भाषा का भी उपयोग करना स्टार्ट कर दिए थे, जो कि अन्य जानवरों में नहीं था। वे सामाजिक प्राणी कहा जाता है कि मनुष्य सामाजिक प्राणी है, तो वे समझ गए थे कि अकेले रहने से कुछ नहीं होगा, तो वे एक समाज बनाकर रहते थे, यानी कि गुट में रहते थे, जिससे कि उसे जंगली जानवरों से तो वहाँ पे जंगली जानवरों से तो उनकी रक्षा होती थी, सुरक्षा होती थी, साथ ही वे अन्य किसी काम को मिलजुल कर करते थे तो काफ़ी आसानी से हो जाता था। इसलिए मानव को एक सामाजिक प्राणी के तौर पे भी देखा जाता था। तो इसीलिए जो मानव का जो बदलता स्वरूप चलता गया धीरे धीरे, और जो हमारा अभी हम जो वर्तमान स्वरूप है वही होमो सेपियंस यानी कि ज्ञानी मानव। तो ज्ञानी मानव का आपको डेट जो ये सॉरी वर्ष बताया गया ये याद रखना है, चालीस हज़ार वर्ष पूर्व। अब देखिए यहाँ पे लूसेंट में यहाँ पे रेड करके कुछ यहाँ पे ऐसे लिखा गया है, यानी कि संस्कृति है और संस्कृति से संबंधित कुछ बर्तन को बताया गया। तो जैसे कि आप सिंधु घाटी सभ्यता पढ़िएगा नेक्स्ट चैप्टर, तो उस प्रकार अन्य छोटी छोटी और सभ्यताएं भी थी भारत में, तो उनको अलग अलग अपनी विशेषता थी। जैसे कि मालवा संस्कृति के बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है। तो जो मालवा संस्कृति था यह एक चैल्कोलिथिक एरा का, यानी चैल्कोलिथिक अर्थात ताम्रपाषाणिक, जिस समय लोग तांबे के साथ साथ पाषाण का भी उपयोग करते थे, तो उस समय की सभ्यता है मालवा सभ्यता। तो मालवा सभ्यता भारत के दक्षिणी भाग में यानी कि और मध्य भाग में महाराष्ट्र और मालवा वाले रीजन में था मालवा सभ्यता। तो यहाँ से संबंधित बर्तन से प्रश्न पूछे जाते हैं कि जो मालवा सभ्यता था वहाँ के जो बर्तन थे काफ़ी उस समय के उत्कृष्ट माना जाते थे, यानी कि वे मृद भांडों के लिए उत्कृष्ट था। मृद भांड अर्थात मिट्टी के बर्तनों के लिए। तो यहाँ से मालवा सभ्यता का जो बर्तन का रंग देखिए, यहाँ से पूछा जा रहा है कि किस प्रकार का बर्तन उपयोग करते थे, तो काला और लाल। जैसा कि आप फिगर में आपको देख सकते हैं, यहाँ पे बताया जा रहा है कि उसी समय का एक फिगर है जिसके अंतर्गत बताया जा रहा है कि देखिए यहाँ पे काला ऐसे किया गया और ये लाल है, तो ये कहाँ पर का, कहाँ के बर्तन है, तो मालवा के। तो मालवा के बर्तन काला तथा लाल। नेक्स्ट है बुर्जहोम, जो कि कश्मीर में है। यहाँ से गर्त में लोग रहते थे, गड्ढे नुमा, जो पिछले चैप्टर में बताया गया था कि ज़मीन के अंदर घर बना कर रहते थे गर्त नुमा, तो वहाँ से धूसर बर्तन के अवशेष मिले हैं। और जोखे एक संस्कृति है, तो जोखे संस, जो संस्कृति है वहाँ से लाल बर्तन के। नेक्स्ट है यहाँ पे दक्षिण नवपाषाण, तो दक्षिण नवपाषाण से चमकीला धूसर बर्तन मिला है और पूर्वी नवपाषाण से भूरा। तो इन सभी को आपको एक बार याद कर लेना है। मालवा से काला तथा लाल, बुर्जहोम से धूसर, जोखे से लाल, दक्षिण नवपाषाण से चमकीला धूसर और पूर्वी नवपाषाण से भूरा लाल। आगे यहाँ पे बताया जा रहा है कि पूर्व पाषाण युग या पूरा पाषाण युग के मानव की जीविका का मुख्य आधार शिकार था। जैसा कि अभी ही बताया गया उनका मुख्य आधार क्या था, तो शिकार था। शिकार पूरा पाषाण काल में आदि मानव के मनोरंजन के भी साधन थे, यानी कि जो हमारे आदि मानव थे वे मनोरंजन के लिए शिकार भी किया करते थे। साथ ही उनका भोजन का मुख्य जो आहार भी था वह मांस ही था। नेक्स्ट है कि आग का आविष्कार। ये देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है। यहाँ पे बताया जा, जा रहा है कि आग का आविष्कार किस काल में हुआ, तो वह पूरा पाषाण काल। यहाँ से डायरेक्ट प्रश्न कई बार पूछा गया है। तो आग का आविष्कार पूरा पाषाण काल में हुआ एवं पहिए का आविष्कार नवपाषाण काल में। पहिए का आविष्कार और आग का आविष्कार अपने आप में काफ़ी बड़ा आविष्कार था, जो मनुष्य को एक अलग लाइफ स्टाइल दिया, एक अलग जीवन दिया। यानी कि आग के आविष्कार से लोग पहले अपरिचित थे तो उन्हें कच्चा मांस खाना पड़ता था, लेकिन जैसे जैसे उन्होंने आग का उपयोग करना सीख गया तो मांस को उन्होंने पकाकर खाना स्टार्ट कर दिया। एवं पहिए का आविष्कार, अभी आप कार से, बाइक से घूमते हैं तो कहीं ना कहीं इसका जो हमारा अतीत देखा जाए तो वो पहिए का आविष्कार ही एक नया रूप दिया, जो आज की जो लाइफ स्टाइल इतना थोड़ा आसान बना हुआ है। तो पहिए के आविष्कार से लोग मिट्टी का बर्तन बनाते थे। साथ ही पहले सोच लीजिए, अगर ठेला गाड़ी नहीं होगा उस समय, बैलगाड़ी नहीं होगा तो लोगों को सामान ले जाने में काफ़ी ज़्यादा समय लगता होगा। लेकिन जब पहिए का आविष्कार हुआ तो उन्होंने बैलगाड़ी के माध्यम से सामान को आसानी से एक जगह से दूसरे जगह ले जा सकते थे। तो पहिए का आविष्कार पूछा जाता है तो पहिए का आविष्कार नवपाषाण काल में और पूरा पाषाण काल नवपाषाण से काफ़ी पहले, तो उस समय आग का आविष्कार। तो इन दोनों को आपको ध्यान रखना है। आगे बताया जा रहा है कि मनुष्य में अस्थायी निवास की प्रवृत्ति नवपाषाण काल में हुई। जो मनुष्य थे उनमें अस्थायी निवास यानी को वे एक जगह रहने लगे। अर्थात एक जगह रहने का क्या यहाँ पे तात्पर्य है, यानी कि पहले के जो पूरा पाषाणिक लोग थे वे मांस पे डिपेंडेंट थे। तो यानी कि कहा जा सकता है कि अगर जानवर जहाँ जहाँ चरने के लिए जाते होंगे वो भी उसके पीछे पीछे जाते होंगे, या कंदमूल कहीं पे <clears throat> मौसम की वजह से अगर कुछ उपलब्ध नहीं होता होगा या एक जगह रहकर वहाँ पर के सारे कंदमूल को अगर ख़त्म कर लेते होंगे तो उनका कोई अस्थायी निवास नहीं था, वे जानवर की खोज में या कंदमूल के खोज में आगे बढ़ जाते होंगे। लेकिन जब मनुष्यों ने बीज का, जो हम कह सकते हैं कि फसल खेती करना स्टार्ट कर दिया, उन्होंने खुद से बीज का उपयोग करना सीख सीख लिया, यानी कि कृषि करना सीख गए, तो वे कृषि के संरक्षण हेतु उन्हें एक जगह ही अब वहाँ पे उनको खाना मिलने लगा, वो खुद उपजाते थे और खाते थे, तो इसीलिए उनका जो अस्थाई प्रवृत्ति हो गया, यानी कि वह कब हुआ तो नवपाषाण काल में। उसने सबसे पहले कुत्ता को पालतू बनाया। तो पूछा जाता है कि मानव ने सबसे पहले किस जानवर को पालतू बनाया था, तो कुत्ता को पालतू बनाया था। आगे यहाँ पे है, मनुष्य ने सर्वप्रथम तांबा धातु का उपयोग किया। अगर धातु में पूछा जाए कि मनुष्य ने लोहा को पहले उपयोग किया या तांबा का, तो सबसे पहले तांबा का उपयोग किया। हालांकि तांबा से पहले पत्थर का उपयोग किया जाता था, लेकिन लेकिन पत्थर एक धातु नहीं है। तो पत्थर का उपयोग किसके लिए किया जाता था, वहाँ पे जानवरों को मारने के लिए एवं अन्य कंदमूल ज़मीन में पड़ा होगा तो उसको खुदाई के माध्यम से निकालने के लिए, खाने के लिए किया जाता था। और जब तांबे का आविष्कार हुआ तो इसका एक अलग रूप दिया, चूँकि तांबा काफ़ी शार्प था पत्थर के तुलना में, और ये, ये खराब भी थोड़ा उसके कंपैरिजन में कहा जाए तो काफ़ी देर से होता होगा, शार्पनेस था इसमें।
बताया जा रहा है कि मनुष्य ने सर्वप्रथम तांबा धातु का प्रयोग किया तथा उसके द्वारा बनाया जाने वाला प्रथम औजार कुल्हाड़ी था। तो ये आपको याद रखना है कि जो तांबा धातु था उस, उससे प्रथम कुल्हाड़ी बनाया गया था। इस कुल्हाड़ी को भारत के किस रीजन में मिला है? तो अतिरम पक्कम में मिला है। जो अतिरम पक्कम है वह कहाँ है? तो यह तमिलनाडु में स्थित है। कृषि, नेक्स्ट बताया जा रहा है कि कृषि का आविष्कार नवपाषाण काल में हुआ। तो ये कृषि का आविष्कार पूछा जाता है कि किस कब हुआ, तो मनुष्यों में अस्थायी जीवन का प्रवृत्ति कब आया था? नवपाषाण काल में। तो किसके कारण आया था? तो वे कृषि के कारण ही लोगों में अस्थायी, अस्थायित्व आया था। वो अपने फसल लगाते थे, उसके संरक्षण के लिए वो वहीं रहते थे। अब उनको भोजन की तलाश में थोड़ा इधर से उधर भटकने की ज़रूरत नहीं थी। आगे बताया जा रहा है कि प्रागैतिहासिक अन्न उत्पादक स्थल मेहरगढ़, मेहरगढ़ जो कि अभी पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में है। तो सबसे पहले यहाँ से अगर प्रश्न पूछा जाएगा कि प्रागैतिहासिक अन्न का उदाहरण कहाँ से मिलता है, यानी कि लोगों ने कृषि करना सीख गया था, तो वो मेहरगढ़ से मिलता है। कृषि के लिए अपनाई गई सबसे प्राचीन फसल कौन सी थी? तो सबसे प्राचीन फसल, देखिए यहाँ पे सबसे की बात किया गया तो सबसे प्राचीन फसल गेहूँ थी। और दूसरी आपको याद रखना है यहाँ पे जौ। कई पुस्तकों में आपको जौ लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन अगर वैश्विक दृष्टि पे देखा जाए तो जौ जो था ईरान और मध्य भूमध्य सागर, ईरान और भूमध्य सागर के मध्य वाले इलाकों में जौ को, जौ के पुरातात्विक अवशेष मिले हैं, जो 8000 ईसा पूर्व बताया जाता है उसकी तिथि। और ये जो हमारे यहाँ इस यहाँ पे देख रहे हैं कि जो गेहूं के साक्ष्य मिले हैं वे लगभग मेहरगढ़ से, वे 7000 ईसा पूर्व है और वो 8000 ईसा पूर्व है। इसीलिए जौ को भी कहीं कहीं अगर वैश्विक स्तर पर पूछा जाता है तो जौ को आंसर किया जाता है। आगे बताया जा रहा है कि मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज चावल था। अब देखिए यहाँ पे पहले तो बताया गया कि गेहूं था, अब बताया जा रहा है चावल है। तो यहाँ पे प्रयुक्त बताया जा रहा है, यानी कि पहले से भी चावल जो था जंगली घास के रूप में मौजूद था। लोग उसको फिर उपयोग करते थे, लेकिन उनको पता नहीं था कि ये क्या है, सिर्फ उसका उपयोग करते थे। लेकिन कृषि के रूप में उन्होंने सबसे पहले गेहूं का ही उपयोग किया, इसीलिए पहले से वे चावल खा रहे थे, लेकिन स्थायित्व पाने के लिए सबसे पहले उन्होंने गेहूं का उपयोग किया। तो इसलिए प्रयुक्त अनाज अगर पूछा जाए सबसे पहले तो वे चावल था, लेकिन कृषि किसका किया? गेहूं और जौ की सबसे पहले। आगे बताया जा रहा है कि कृषि का प्रथम उदाहरण मेहरगढ़ से प्राप्त हुआ है, जैसा कि अभी बताया गया। अब देखिए यहाँ से एक प्रश्न और यहाँ पे थोड़ा विवादित हो जाता है। जैसा कि नवीनतम खोजों के आधार पर बताया जाता है कि भारतीय महाद्वीप में कृषि का साक्ष्य लहुरा देव से मिला है, जो कि 9000 से 7000 ईसा पूर्व के मध्य। और मेहरगढ़ में अभी आपको बताया गया कि 7000 ईसा पूर्व के लगभग में वहाँ से चावल, वहाँ से गेहूँ के साक्ष्य मिले हैं। तो इससे पहले लहुरा देव भी बताया जाता है। तो अगर ऑप्शन में आपका लहुरा देव है तो वो टिक करना है, अगर ऑप्शन में लहुरा देव नहीं है, मेहरगढ़ है तो मेहरगढ़ टिक करना। लेकिन मेहरगढ़ और लहुरा देव दोनों है तो किसको टिक करना है? लहुरा देव को टिक करना है। आगे बताया जा रहा है कि कोल्डिहवा का संबंध चावल, देखिए कोल्डिहवा मिलान करो में कई बार पूछा गया है कि जो कोल्डिहवा है उसका संबंध वहाँ से किसके साक्ष्य मिले हैं, तो चावल के साक्ष्य मिले हैं, चावल का भूसी का साक्ष्य मिला है। यह भी यूपी के इलाहाबाद के निकट है। तो कोल्डिहवा का भी अपना एक अलग इतिहास है। कोल्डिहवा के बारे में आपको अगर पता होगा तो ठीक, नहीं तो बताया जाता है कि यहाँ से एक बेलन नदी घाटी सभ्यता थी। जिस प्रकार भारत में सिंधु नदी घाटी सभ्यता है, उससे पहले भी विकसित अन्य सभ्यता था बताया गया, तो उसी प्रकार की एक सभ्यता थी बेलन नदी घाटी सभ्यता। तो कोल्डिहवा के अगर नदी पूछा जाए कि किस नदी के किनारे यह स्थित है, तो बेलन नदी के किनारे यह स्थित है। कौन सी सभ्यता थी? बेलन नदी घाटी सभ्यता, जो लगभग सत्रह हजार वर्ष पुराना था। आप देख सकते हैं जो सिंधु घाटी सभ्यता था वो थोड़ा और हाल का ही है, लेकिन ये बेलन जो सभ्यता थी बेलन नदी घाटी वह और पुरानी थी। तो कोल्डिहवा को रिलेट करना है चावल से। भारत में पूर्व प्रस्तर, पूर्व यानी कि पहले की बात की जा रही है, प्रस्तर यानी कि पाषाण, तो पूर्व पाषाण युग के अधिकांश औजार पत्थर के मिले हैं, जो पूर्व अर्थात पूरा, तो पूरा उस समय बताया गया मानव ज़्यादा उस समय उनका दिमाग आज के मानव के तरह यानी कि जो होमोसेपियंस थे उस उस तरह विकसित नहीं था, तो वे लोग पत्थर का ही उपयोग करते थे। तो स्फटिक यानी पत्थर का उपयोग करते थे पूरा पाषाणिक लोग। नेक्स्ट है कि रॉबर्ट ब्रूस फुट पहले व्यक्ति थे जिन्होंने अठारह में भारत में पूरा पाषाणकालीन औजारों की खोज की। तो ये जो रॉबर्ट ब्रूस फुट थे इन्हीं के द्वारा ही अठारह में, तो ये तिथि भी याद रखना है कि भारत में इसकी खोज की गई, जिसके माध्यम से हम अभी इतिहास को पढ़ रहे हैं। तो ये कहाँ पे की गई थी? तो ये पल्लावरम, पल्लावरम के आपके बारे में याद रखना, ये तमिलनाडु में है। तो पल्लावरम नामक स्थान पर प्रथम भारतीय पुरातात्विक कलाकृति की खोज हुई थी और कब हुई थी? अठारह में, और किनके द्वारा हुई थी? तो रॉबर्ट ब्रूस फुट के द्वारा हुई थी। आगे यहाँ पे अब बढ़ते हैं, तो यहाँ पे देखिए एक एनसीईआरटी से एक उदाहरण लिया गया है। देखिए यहाँ पे बताया गया है, क्या बताया गया है कि ऐसी कई कब्रें, यानी कि मेहरगढ़ से ऐसी कई कब्रें मिले हैं। एक कब्र में मृतक के साथ एक बकरी को दफनाया गया है। देख सकते हैं यहाँ पे मृतक है और मृतक के साथ ये स्पष्टता आप देख सकते हैं एक बकरी का ही साक्ष्य मिला है। तो लोग उस समय के लोग, यानी यहाँ से आप क्या यह जो फिगर है यहाँ से आप क्या सोच सकते हैं, तो संभवतः यह है कि जो लोग परलोक में सोचते थे कि मरने के बाद भी जीवन है, और वो उन्होंने लोगों को मरने, उस समय लोगों का <clears throat> जो मुख्य भोजन क्या था, तो आप समझ सकते हैं मांस ही था। तो उस समय जो बकरी था यहाँ पे उसके साथ दफनाया गया था कि लोग उसको परलोक में खाएगा, जो मरा हुआ व्यक्ति है वह उसको खाएगा। तो अब आप स्पष्टता इसे देख सकते हैं। तो बकरी के साथ समाधान में मनुष्य के साथ बकरी का जो दफनाने का साक्ष्य कहाँ से मिला है, तो मेहरगढ़ से। ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है। ये एनसीईआरटी से लिया गया था फिगर, तो इसको आप देख सकते हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे तो बताया जा रहा है कि भारत में मध्य पाषाण काल के विषय में जानकारी सर्वप्रथम अठारह सौ सड़सठ में, जो मध्य पाषाण काल के बारे में अठारह सौ सड़सठ में मिला है, और यह किनके द्वारा, तो ये देख सकते हैं सी एल कार्लाइल। तो ये नाम याद रखना है अठारह सौ सड़सठ में। अठारह सौ तिरसठ में अभी आपको बताया गया किनका नाम याद रखना है, जो पल्लावरम में खोज की गई थी एक औजार का, तो वे रॉबर्ट ब्रूस फुट थे अठारह सौ तिरसठ में। और यहाँ पे अठारह सौ सड़सठ की अगर बात की जाए तो अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में सी एल कार्लाइल ने विंध्य क्षेत्र में लघु पाषाणोपकरण, जो माइक्रो, जो छोटे छोटे उपकरण पहले उपयोग किए जाते थे उसी को कहते थे माइक्रोलिथ्स, यानी कि लघु पाषाण। यहाँ आप देख सकते हैं ऐसे छोटे छोटे औजार होते थे माइक्रोलिथ, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये बताया जा रहा है कि ये इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी, तो कार्लाइल के द्वारा की गई थी। मानव, भारत में मानव अस्थि पंजर, अस्थि पंजर अर्थात कंकाल, तो मानव का कंकाल मध्य पाषाण काल से ही सर्वप्रथम प्राप्त होने लगा। तो मानव का, का जो कंपाल है, कंकाल है वह मध्य पाषाण काल से ही मिलना प्रारंभ हुआ। तो ये भी आपको यहाँ से ध्यान रखना। नेक्स्ट है कि भारत में नवपाषाणकालीन सभ्यता का प्रारंभ ईसा पूर्व चार हजार के लगभग हुआ। तो बताया जा रहा है कि जो नवपाषाण था दस हजार के बाद का लगभग समय था, लेकिन भारत में अगर पूछा जाए कि यह जो सभ्यता थी कब विकसित हुई, तो ये लगभग चार हजार वर्ष पहले, यानी ईसा पूर्व चार हजार वर्ष बताया जा रहा है यहाँ पे। आगे है कि भारत का सबसे प्राचीन नगर मोहनजोदड़ो था। नगर की बात किया जा रहा है, हालांकि गांव इससे पुराने भी मिले हैं, ईमान इनाम गांव जैसे आप देख सकते हैं, लेकिन अगर नगर की बात की जाए यानी कि लोगों के पास प्रॉपर वहाँ पर नालियाँ की व्यवस्था थी, अच्छे मकान बनाते थे, तो उतने साल पहले की भी बात किया जा रहा है, तो यह मोहनजोदड़ो था, जो कि हमारा नेक्स्ट चैप्टर होगा सिंधु घाटी सभ्यता, उसमें इसको डिटेल में पढ़ेंगे। यहाँ पर बताया गया है कि सिंधी भाषा में इसका अर्थ होता है मृतकों का टीला। तो यहाँ से कई बार ये कॉमन प्रश्न पूछा गया है कि इनमें से किस सिंधु घाटी शहर को मृतकों का टीला कहा जाता था, तो वह मोहनजोदड़ो को कहा जाता था।
असम का श्वेत भ्रू गिबन, गिबन एक प्रकार का बंदर है, आप जैसे समझ सकते हैं, जो, जिस जो आप काफ़ी कम ही देखने को मिलता है। तो वो असम के श्वेत भ्रू गिबन भारत में पाया जाने वाला एकमात्र मानवाभ कपि, यानी मानवाभ अर्थात मानव के भांति एक कपि था, एक बंदर था, तो वह कहाँ से मिला है? तो वह असम से श्वेत भ्रू गिबन। नेक्स्ट देखिए इनाम गांव बताया जा रहा है। इनाम गांव एक ताम्र पाषाण युग की सबसे बड़ी बस्ती थी। तो देखिए ताम्र पाषाण का अर्थ क्या हो गया, तांबे के साथ साथ यहाँ पे पाषाण की भी बात किया जा रहा है। इसको चैल्कोलिथिक एरा भी कहा जाता है, चैल्कोलिथिक एज भी कहा जाता है। तो यहाँ पे आपको ये ये ध्यान रखना है कि उस समय तांबे के साथ साथ पत्थरों का भी उपयोग हो रहा था, इसीलिए उसको चैल्कोलिथिक एरा कहा जाता है। यहाँ से क्या आपको याद रखना है, इनाम गांव। तो थोड़े इनाम इनाम गांव का थोड़ा लोकेशन देख लीजिए, यही है इनाम गांव। जैसा कि आप यहाँ पे इसको मैप में खोजिए, ये रहा है यहाँ पे इनाम गांव। तो इनाम गांव से रिलेट करके याद रखना है कि ये किस एज से संबंधित है, तो ताम्रपाषाणिक युग से। और यह किस प्रकार की संस्कृति थी, तो जो महाराष्ट्र में एक विकसित संस्कृति थी जोरबे, तो वहाँ के संस्कृति से रिलेटेड है इनाम गांव। तो इनाम गांव कौन सा संस्कृति, जोरबे संस्कृति, ये इंपॉर्टेंट है आपको याद रखना। आगे है कि भारत में शिवालिक पहाड़ी से जीवाश्म का प्रमाण मिला है। शिवालिक पहाड़ी, ये शिवालिक होगा, शिवालक नहीं शिवालिक। जैसा कि आप हिमालय के बारे में ज्योग्राफी में पढ़े होंगे कि हिमालय की जो ऊंची ऊंची चोटियाँ होती है उसको क्या कहा जाता है, ग्रेटर हिमालय यानी कि महान हिमालय। वहाँ पे थोड़ा मानवों का जीवन असंभव है क्योंकि पूरा बर्फ़ जमा रहता है और ये काफ़ी ऊंचा है। उसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं जो और छोटी चोटियाँ होती हैं हिमालय की, लघु हिमालय, यहाँ पे टूरिज्म की दृष्टि से काफ़ी अच्छा होता है एवं यहाँ पे मानवों की उपस्थिति भी अच्छी खासी पाई जाती है। और फिर शिवालिक, यहाँ इस रीजन में लोग ज़्यादा रहते हैं, मैदानी रीजन में ये छोटी छोटी पहाड़ियाँ होती है। तो इसी रीजन में बताया जा रहा है कि भारत में शिवालिक की पहाड़ियों से जीवाश्म के प्रमाण मिले हैं। और यहाँ से जो शोधकर्ताएँ हैं उनके द्वारा अन्य कई बात भी कहा जाता है। कहा जाता है कि जो यह हिमालय की बाहरी पर्वत श्रेणियाँ शिवालिक है, वहाँ से अन्य कई जीव जंतुओं के भी पुराने साक्ष्य मिले हैं। इसलिए इतिहासकार कहते हैं कि जब जानवरों के साक्ष्य मिले हैं तो आसपास मानव भी रहते होंगे, ऐसा वे दावा करते हैं। और जो मानव, जो जानवरों के साक्ष्य मिले हैं वे काफ़ी पुराना है। इसी वजह से कहा जाता है कि अधिकांश शोधकर्ता मानव जीवन की शुरुआत चंडीगढ़ के आसपास के मैदानी इलाकों में बताते हैं। हालांकि अभी जो हमारा इसका जो साक्ष्य मिलता है कहाँ से मिलता है? अफ्रीका से। आगे यहाँ पे बताया जा रहा है कि प्रागैतिहासिक काल में भीमबेटका गुफाओं की शैल चित्र। अब देखिए चित्रकला, यानी कि भारत में जो भीमबेटका की गुफा है, नर्मदा नदी के, नर्मदा घाटी है, वहीं पे लगभग पाया जाता है उसके किनारे। तो वहाँ पे चित्रकला के लिए काफ़ी फेमस था। जैसा कि देख सकते हैं लोग वहाँ पे पत्थरों पे देखिए अन्य जानवरों के हिरन, सांभर आदि के आप देख सकते हैं यहाँ पे वे फिगर बनाया करते थे। तो वे शैल चित्र अभी पाया गया है, तो काफ़ी ज़्यादा यह इम्पोर्टेंट है। तो ये आपको ये याद रखना है कि जो भीमबेटका की गुफा है वह किस काल से संबंधित है, तो प्रागैतिहासिक काल से ही संबंधित है। भारत में मनुष्य संबंधी सबसे पहला प्रमाण नर्मदा घाटी में मिला है। अगर मनुष्यों की जो प्रमाण मिला है वो नर्मदा घाटी से मिला है, तो याद रखना है नर्मदा घाटी से भारत में, भारत यहाँ पे बताया गया तो भारत का इतिहास ही पढ़ रहे हैं, तो भारत में मनुष्य संबंधी पहला प्रमाण मानव घाटी में, सॉरी नर्मदा घाटी में मिला है। आगे यहाँ पे बताया जा रहा है कि भारतीय नागरिक सेवा के अधिकारी रिजले प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने प्रथम बार वैज्ञानिक आधार पर भारत की जनसंख्या का प्रजातीय विभेदीकरण किया। यानी उन्होंने साइंटिफिक स्तर पे पहली बार भारत की जो जनसंख्या थी उसको प्रजातीय विभेदीकरण किया, यानी कि प्रजाति के आधार पे बांटा। तो यह किसके द्वारा किया गया था? रिजले के द्वारा किया गया था। तो ये भी आपको याद रखना है। तो यहाँ पे देखिए प्रागैतिहासिक काल समाप्त होता है। एक एनसीईआरटी का यहाँ पे मैप लिया गया है, तो मैप को भी आपको देखते रहना है। जैसा कि मेहरगढ़ की चर्चा की जा रही थी, तो आप देख सकते हैं मेहरगढ़ कहाँ है। तो यहाँ पे देखिए मेहरगढ़ के बारे में बताया गया है, जो कि पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में है। मेहरगढ़ के अलावे आप अन्य यहाँ पे जितने भी ब्लू रीजन में दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं वे कौन सा है, तो वे नवपाषाणिक पुरास्थल है। तो मेहरगढ़ भी नवपाषाणिक है। बुर्जहोम जो कि कश्मीर में है, यहाँ से गर्तावास मिले हैं, वो भी नवपाषाणिक है। बिहार का चिरांद भी नवपाषाणिक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। कोल्डिहवा जहाँ से चावल के साक्ष्य मिले हैं, तो ये सभी आपको बताया बताया गया, तो इन सभी को आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आप मैप को देख सकते हैं, इसको अच्छे से देखिए और इसको अपने स्तर पर विश्लेषण करिए। और यहाँ पे अन्य स्थल दिए गए हैं जिसके संकेत यहाँ पे दिए गए हैं, तो आप उसको ध्यान में रख के इसको देखना है। हालांकि लूसेंट की तुलना में काफ़ी यहाँ पर अन्य कम फैक्ट भी दिए गए हैं, तो अन्य आप अन्य जगह भी देख सकते हैं जिसके अलावा यहाँ पे है जिसको अभी चर्चा इस पुस्तक में नहीं की गई है, लेकिन जो भी चर्चाएं की गई है वह काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो उसको ध्यान में रखना है। तो चलिए वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं।